इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे परसेंटेज और इट्स अप्लिकेशन चैप्टर को जो आपके सी सैट में बहुत इंपॉर्टेंट होता है हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे क्यूश्चन सॉल करते जाएंगे और फिर एडवांस लेवल पर पहुचेंगे ठीक है सबसे पहले देखते हैं percentage and its application आपने बहुत जगण सुना होगा जैसे voter turn out in the poll was over 70% कहते हैं कि voter turn out 70% था या फिर आपके marks कितने थे 75% of the marks you scored in board examination okay so percentage का बहुत ही important role है हमारे life में हम देखते हैं percentage क्या है उसके बाद आगे इससे related कुछ questions भी solve करते हैं जैसे जब आप पढ़ते थे 3 by 4 fraction जैसे माली ये fraction होता है ना fraction तो उसमें अगर 3 by 4 लिखा होता था it means 3 out of 4 equal parts इसी वे में अगर 7 by 13 लिखा होता था इसका क्या मतलब होता था 7 out of 13 equal parts in the same way 23 by 100 means 23 out of 100 equal parts in the same way a fraction whose denominator is 100 is read as percentage for example 23 by 100 it is read as 23 percentage ये आपको याद रखना है एक ऐसा fraction जिसका denominator 100 है उसको पढ़ा जाता है percentage के तरह जैसे अगर एक fraction है 23 by 100 तो हम इसको क्या पढ़ सकते है 23 percentage या हम ये भी कह सकते है a ratio whose second term is 100 is also called as percentage देखते हैं इससे कुछ important concept इसमें देख लेते हैं हम लोग जैसे माल लिजे convert करना है देखिए conversion of fraction into percentage and vice versa मतलब गर fraction को आपको convert करना है percentage में या फिर percentage को convert करना है fraction में उस case में क्या होगा देखते हैं जैसे माल लिजे आपको fraction दिया हुआ है to write a fraction as a percentage we may multiply the fraction by 100 and simply attach percentage symbol for example देखिए जैसे 4 by 25 है तो हमको इसमें क्या करना है multiply कर देना है fraction को by 100 तो इस case में क्या होगा कि जैसे 4 by 25 है 4 by 25 को हम multiply कर सकते हैं by 100 तो क्या हो जाएगा 25 फोरजा and 4 फोरजा 16 ओके तो अगर हमको fraction को percentage में convert करना है तो हम क्या करेंगे multiply it by 100 कर देंगे ओके second देखते हैं कि अगर माल लिजे हमको percentage दिया हुआ है और उसको fraction में convert करना है to write a percent as a fraction we drop the percentage sign multiply the number by 1 by 100 or divide the number by 100 अगर आपको percentage दिया होता था उसको अगर आपको fraction में करना है तो हम क्या करेंगे इसको कर देंगे divided by 100 for example देखिए जैसे 47 है तो 47 by 100 हो गया 17 है 17 by 100 हो गया 3 है 3 by 100 हो गया 45 percentage है तो 45 by 100 हो गया तो दो चीज आप याद रखिए कि जब आपको fraction से percentage में जाना है तो आप multiply by 100 कर देंगे okay multiply by 100 कर देंगे और जब आपको percentage से fraction में आना है तो उस case में आप क्या करेंगे divide by 100 कर देंगे ये basic concept आप याद रखिए आगे देखते हैं अच्छा जैसे अब अगर आप decimal को convert करना है देखिए conversion of decimal into a percentage and y से वर्षा जैसे माल लीजे 0.35 है तो पहले 0.35 है तो इसको decimal हटाने के लिए हम उपन नीचे 100 से multiply कर सकते हैं ताकि इसका decimal हट जाए तो क्या हो जाएगा 35 by 100 अब ये बताए ये fraction हो गया ना 35 by 100 अगर अब इस 35 by 100 को हमको convert करना है percentage में तो multiply by 100 कर देंगे 100 से 100 कर जाएगा कितना आ जाएगा 35 percentage अगर किसी decimal नंबर को percentage में convert करना है तो पहले हम उसको fraction में convert कर लेंगे then multiplied by 100 जैसा कि हम जानते हैं कि fraction को percentage में convert करने के लिए हमको 100 से multiply करना होता है अब देखते हैं कुछ questions देख लेते हैं अब यह exercise आप कर सकते हो 8.1 का देखिए जैसे convert each of the following fractions into a percentage मैंने बताया आपको कि किसी भी fraction को अगर आपको percentage में convert करना है तो आप क्या करिए simply इसको multiply कर दीजे by 100 अब देखते चलिए जैसे क्या है 12 by 25 12 by 25 को आप क्या करो multiply कर दो by 100 से तो क्या हो जाएगा 25 फोर जा तो 12 फोर जा 48 परसेंटेज ओके यह हो गया ठीक है ओके ऐसे ही माल यह 9 by 20 है तो 9 by 20 multiplied by 100 इसको आप क्या कर सकते हो 25 जा तो 9 फाइब जा 45 परसेंटेज हो जाएगा ठीक है यह questions आप try करिए 5 by 12 6 by 15 125 by 625 ओके यह question आप try करिए एक second question हम लोग देखते है देखे write each of the following percentage as a fraction आप percentage को fraction में बदलना है मैंने पताया था percentage को fraction में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको divide it by 100 divide it by 100 देखते हैं जैसे 53 परसेंटेज है 53 परसेंटेज को क्या लिख सकते है 53 divided by 100 इसी वे में जैसे माल यह यह वाला है क्या है यह 15 3 by 4 15 3 by 4 देखिए 15 4 चा 60 63 63 by 4 है 63 को अगर हम divide करेंगे 100 से यहीं आके multiply हो जाएगा तो क्या हो जाएगा 63 divided by 400 यह fraction हो गया इसका और बागी questions आप लोग try करिए question number 3 देखिए जैसे कह रहा write each of the following decimals as a percentage मैंने बताया जब decimal को percentage में convert करना होता है तो पहले हम decimal को fraction में convert कर लेंगे जैसे माल लिजे क्या दिया है 0.97 इसको हम क्या कर सकते है 97 upon 100 कर लेंगे क्योंकि ऊपर नीचे 100 से multiply कर देंगे तो decimal हट जाएगा अब इसको multiply कर देंगे क्योंकि fraction को अगर हमको percentage में convert करना होता है तो multiply by 100 कर देते हैं 100 100 कर जाएगा तो हमारा कितना जाएगा 97 percentage इसी वे में सब होगा अच्छा अब यह fourth वाला देखिए जैसे कह रहा write each of the following percentage as decimal जब percentage को हमें decimal में convert करना होगा उस case में हम क्या करेंगे जैसे 72 percentage है 72 percentage का क्या मतलब है यहाँ पे 72 out of 100 72 out of 100 हो गया है अब 72 out of 100 को percentage को decimal में बदलने के लिए 72 को 100 से divide कर देंगे देखिए अभी नहीं जाएगा तो यहाँ point बढ़ाएगा यहाँ 0 पढ़ जाएगा 7 टाइम जाएगा यह 700 हो जाएगा फिर यहाँ पे 20 फिर 0 बढ़ा सकते हैं 2 टाइम जाएगा 200 ठीक है तो यह आपका क्या जाएगा इसका decimal representation 0.72 ओके यह आप याद रखिए कुछ numericals देख लेते हैं हम लोग तो उससे क्या होगा हमारा concept और clear हो जाएगा देखिए कहरा है गुर्पीत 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 गॉट हाफ द अंसर करेक्ट इन एंग्जामिनेशन वाट पर्सेंटेज ओफ हर अंसर वर करेक्ट कह रहा है कि half the answers correct in an examination मतलब माल लेज़े total questions थे 10 माल लेते हैं total questions 10 थे और उसके correct questions कितने है 5 तो अब पूछ रहा है percentage तो जितने questions सही हुए total question कितने थे multiplied by 100 कर देंगे तो हमारा percentage आ जाएगा 10 10 जा तो कितना हो गया 50 percentage यह आप याद रखिए जब भी आपको percentage पूछेगा तो आपने score कितना किया है और total कितना था into 100 तो उसके half questions सही थे half answers half questions के answer सही थे तो माल लेते हैं 10 questions थे total 5 questions सही थे तो 5 upon 10 into 100 हो जाएगा ओके ठीक है अब second देख लेते हैं देखिए प्रखर obtained 18 marks in a test of total 20 marks what was his percentage marks अभी मैंने आपको बताया आपने score कितना किया है total कितना था देखिए score किया आपने 18 total था 20 और multiply करतेंगे हम 100 percentage से तो 25 जा 15 का multiply हो जाएगा 90 percentage as simple as it is second देखते हैं 7 देखते हैं Harry saves 900 out of a total monthly salary of itna find his percentage of saving कहने का मतलब है कि उसकी salary 14,400 है उसमें से वो 900 रुपए save कर लेता है तो कितना बचाता है तो देखिए 900 बचा लेता है कितने में से बचा लेता है 14,400 में से बचा लेता है multiply कर देएंगे भाई 100 तो ये कट गया अब देखिए 9,1 जा 9 9,6 जा 54 और ये 900 टाइम्स गया फिर काटेंगे इसको 2 से 250 ये 8 टाइम चला जाएगा फिर 2 से काटेंगे 2,4 जा ये 2,25 तो क्या आ गया 25 by 4 25 by 4 परसेंटेज इतना परसेंटेज वो save कर लेता है ओके next देखते है तो यहां क्यूशन देखिए दो कंडिडेट से माल लेते हैं एक A है एक B है और हम माल लेते हैं कि A वोटिंग में जीता है कह रहा है कि A got 47,500 वोट्स और वो defeat हो गया था was defeated by his opponent मतलब अगर माल लेते हैं कि जो हमारा B है जहां से समझेगा जैसे A और B दो अपोनेंट दो माल लेते हैं और इसमें माल लेते हैं B चुनाओ हार गया है और A जो है वो जीत गया है तो इसमें कह रहा है कि जो हमारा B है उसने 47,500 वोट्स पाए लेकिन ये 5000 के वोटों के margin से हार गया चुनाओ तो ये बताइए मुझे कि अगर इसमे 47,500 में 47,500 में अगर हम 5000 जोर देंगे तो हमें पता नहीं चल जाएगा कि कितने वोट्स मिले विनर को तो ये कितना हो जाएगा 52,500 मतलब विनर को कितने मिले 52,500 52,500 वोट्स मिले टोटल वोट्स कितने थे क्योंकि 42,500 इसको मिले है और 47,500 लूजर इतने विनर को मिले है इतने loser को मिले हैं, जोर देंगे 0, 0, 10, 7 to 9, 5, 4, तो मतलब पूरे कितने हो गए, एक लाख वोट थे, ओके, सो एक लाख वोट में से, अब पूछ रहा है, find a percentage of vote, तो winner को मिला कितना, 52,500, divided by, 1,000,000, into 100 कर देंगे, समझ मैं क्योशन, यह कट गया, 1,0 से, 1,2,0 इधर कट गया, तो कितना पाया, 52,5%, ओके, फिर से समझा देता हूँ, एक candidate है, जिसको 47,500, वोट मिले election में, लेकिन वो defeat हो गया था, अपने opponent से, 5000 के margin से, तो जो हमारा winner था, उसको कितने vote मिले होंगे, 47,500, और 500, ठीक है, 52,500 आ गया, और total vote 1,00, थे, चौकि 52,500 इसको मिले हैं, और 47,500 इसको मिले हैं, दोनों को प्लस करेंगे, तो 1,00, वोट से आ जाएंगे, और अभी मैंने बताया, कि जितने votes obtained हुए, उसको 52,500, divided by, total votes थे 1,00, multiplied by 100 कर देंगे, यह से यह कर गया, 2,0 से 2,0, तो यह 52 2.5 percentage हो जाएगा, ओके, अब देखते हैं, इस 9th question देखते हैं, in the word percentage, what percent of letters are is, तो total कितने letters हैं, इसमें देखिए, 1, 2, 3, 2, 5, फिर से count करते हैं इसको, percentage में आप देखिए, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, total 10 letters हैं, और E, इसमें कितने हैं, 1, 2, 3, ओके, अब पूछ रहा हैं कि, क्या है percentage of letters, which are E, तो इसमें 3 letters E हैं, और total letters 10 हैं, multiplied by 100, 10, 10 जा, तो कितने हो गए, 30% letters हमारे पास क्या हैं, इह हैं, ओके, एक और देख लेते हैं, इसके बाद conclude करेंगे, फिर आगे हम लोग और discuss करेंगे, इससे related, in a class of 40 students, 10 secured first division, 15 secured second division, 13 just qualified, और कह रहा है कि, what percentage of student failed, अब क्यूशन ध्यान से समझें कह रहा है कि, एक class में 40 student हैं, जिनमें से 10 ने first division secure किया, 15 ने second division secure किया, और 13 किवल qualified हैं, तो what percentage of student failed, अब ये बताईए, टोटल 40 थे, 10 first division से pass हो गए, 15 second division से pass हो गए, 13 ने just pass किया है, माल लिजे 33% माको का just pass किया, तो टोटल student pass कितने हो गए हैं, 10, 15 कितने हो गए, 25, 13, 38 student pass हो गए हैं, fail कौन हुआ है, 2 student, total number of student कितना था, 40 into 100, convert कर लिजे, आप इसको solve कर लिजे, 22 जा, 25 जा, मतलब 5% student fail हुए है, काने का मतलब ये है, question कह रहा है कि 40 student class में थे, 10 ने first division, 15 ने second division, और 13 ने just qualify किया है, तो आप बताएए failed student, तो हम number आप passed student pass कर लेते हैं, 10 इधर हैं, 10, 15 और ये 13, 38 student pass हुए हैं, तो 40 total थे, 2 student fail हुए हैं, किस में से, 40 में से into 100, अगर इसको solve करेंगे आप, तो आ जाएगा आपका 5 percentage, तो ये थे कुछ percentage से related basics, ठीक है, और हम future lectures में discuss करेंगे कुछ advanced questions, जो आपके UPSC, CSAT और different competitive exams के लिए बहुत important होंगे, ठैंक यू for watching, have a great day.